अज शुरूरात हो गई है मिठाई बनानी की घर में अच्छी खुश्बू आ रही है और हम लोग मिठाई बनानी की तैयारी शुरू कर रहे हैं देखते हैं मम्य क्या कर रही है चलिए ग्र्णानी को आजरी ग्रे मिठाई definition की डब और हमें खेवां दिपाउली जया है जी दिए एन डटर के व्यूंस बांनी कॉन रहला है। नायरेً àव न साहीनली दिपाउली एन बनानी को के whats tend to memory किमिठ तैयाई तो में कम बना रहे हैं कि ultimately फिर सारी हमें ही खाने पड़ेगी जैसे तो खुशी से खाएंगे बट फिर वो मिठाई खाने के बाद जो वेट बढ़ता है उसको कम करने में बड़ा दुख होता है इसलिए हमने मम्मी से कहा है और इसमें इलाइची पाउडर पिसी इलाइची पाउडर जा रहे है नारियल के लड्डू वाव यह कितना प्यारा लग रहे है तो लड्डू बनके तयार होने लगें तट्टू इसको हम सूखे नारियल के बूरे में थोड़ा सा लपेट देंगे लगाइस देखो वहाँ पे पहाड़िया है हील्स थी विल्कुल गाया भोगी है सड़दी के काई देखो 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 बिल्कुल गाया भोगी हील्स यहाँ से ही नहीं दिखरी है देखो हुई नावा पर शुदू से असा लग है वहाँ पे हल्की हल्की दिखरी है हाँ वो तो दिखरी है देखो हाई है क्या कर रहे हो देखो देखो दर पहाड़िया कितनी मां बिल्कुल देखी नहीं दी कैमरे में क्या है गी है इसने दिख रही है यहां पे बिल्डिंग्स हल्की दिख रही होगी आपको वहां पे बिल्डिंग्स है वहां पर अब हमारी यह लग रही है हम हुम् पीछे पहाड़ी उस साइड में दिखे की तो नहीं यही से नहीं दिख रही है प्रेंड्स रूप में बैठें आज हम लोग थोड़ा रिलाक्स होके मॉनिंग के सारे काम हो गए है और एश साइकल चला रही है कहों गी काफी आगे चली गई है तो अपने बैसन की चक्की देखी बनाई या नहीं बनाई प्लीज बताएं मुझे हमेरे दोस्तों नहीं कहाए कि चक्की भी ऑनलाइन बिज़वा देना इस वेरी नाइस है शागी है हो गया हो और चलाओ गया है जो पूरी सोसाइटी में घूमके आजओ क्यों सोसाइटी मेरी काफी बड़ी है लेकिन फिर भी अच्छा मौसम में गुन गुनी दूप खिली हुई है और हम लोग यहां बैठे हुए है आज थोड़ा रेलक्स कर लें कल से तो त्योहर के काम शुरू हो जाएंगे आज इनका दीपर्व शुरू हो रहा है कल से अगल्य जोड़ी है अगली जोड़ी हो है हलो फ्रेंड्स तो आज आपने देखा नारियल के लट्डू हलाकि हमने शौट फॉर्म में दिखाए क्योंकि नारियल के लट्डू सभी लोग बनाते हैं और आराम से बनते हैं लेकिन ये भी हमारी एक फैवरेट डिश है हमने इसको इसलिए आपके साथ शेयर किये तो विश्वास है कि आपको मज़ा आया होगा दिवादी पे घर में मिठाईया बनाईए खाईए और एंजोई कीजिए और हमेशा देखते रहे हैं हैश्टेक लाइफ ब्लॉग क्योंकि दिवादी पे कुछ और भी सर्प्रेज़ हो स तो अच्छे लगेंगे आपको भी जुरूर अच्छे लगेंगे तो गाइस वीडियो पसंद आए तो लाइक करना शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना गाइस मिलते हैं जल्दी नेक्स वीडियो में तिल रैन बबबाई टेक क्यर